हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI zero three histography इतिहास लेखन का इंपॉर्टेंट लेसन्स के टॉपिक्स करने वाले हैं और आज हम टॉपिक नंबर सिक्स पढ़ेंगे, सबाल्टर्न अध्ययन, सबाल्टर्न स्टडी। दोस्तों, ये टॉपिक तो इंपॉर्टेंट है, अक्सर Exam में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। चलिए हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं सबाल्टर्न अध्ययन, Subaltern Studies है क्या। दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करूं कि सबाल्टर्न अध्ययन है क्या, तो सबाल्टर्न अध्ययन एक इतिहासकारों का समूह है जो सबाल्टर्न इतिहासकार स्टडीज नामक पत्रिका के लिए वर्क करते हैं। ठीक है, उसी के अध्ययन को हम सबाल्टर्न अध्ययन बोलते हैं कि उनके द्वारा क्या चीज़ें कही गई, ठीक है, किस तरह से हम उन चीज़ों को एनालाइज करते हैं, वो चीज़ें यहाँ पे हम बात, बात करते हैं। सबाल्टर्न अध्ययन के अंदर में भारतीय राष्ट्रवाद, जो भारतीय राष्ट्रवाद है उसकी आलोचना की गई। ठीक है, वहाँ पे भारतीय राष्ट्रवाद को बढ़ चढ़कर आलोचना की जाती है। किस कारण से की जाती है, तो यहाँ पर सबाल्टर्न अध्ययन के इतिहासकारों द्वारा ये कहा जाता है कि भारतीय राष्ट्रवाद एक लोकप्रिय राष्ट्रवाद है। ठीक है, मौजूदा उसके अंदर में जो मौजूद स्थिति है उसकी आलोचना करते हैं। उसके अंदर में जो मौजूद स्थिति है वो कहते हैं लड़ाकूपन है। ठीक है, इसके कारण से भारतीय राष्ट्रवाद की आलोचना की जाती है। आगे हम समझते हैं कि किस प्रकार से वो आलोचना करते हैं। सबाल्टर्न अध्ययन के अंदर में जो सबसे प्रमुख नाम आता है, अगर आप उसको कोट करना चाहो तो रंजीत गुहा इनका नाम आता है। ठीक है, और सबाल्टर्न अध्ययन के अंदर में सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ठीक है, पूरे बुक के अंदर में इनका नाम आपको देखने के लिए मिलेगा, रंजीत गुहा। रंजीत गुहा क्या कहते हैं कि भारतीय राष्ट्रवाद पर, हम भारतीय राष्ट्रवाद की बात कर रहे हैं तो भारतीय राष्ट्रवाद पर कुलीन वर्ग का दबाव देखने के लिए मिलता है, दबदबा मिलता है। कुलीन वर्ग कौन होता है, तो कुलीन वर्ग जो उच्च वर्ग है, ठीक है, उच्च वर्ग है, बड़ा वर्ग है, ठीक है, रईस वर्ग है, उसका दबदबा देखने के लिए मिलता है भारतीय राष्ट्रवाद पर। अगर आप भारतीय राष्ट्रवाद को सच में स्टडी करोगे, रियलिटी भी यही है कि वहां पर जितने भी नाम इतिहासकारों द्वारा डाले गए हैं या जो भी दिखाए जाते हैं उसमें एक तरह से कुलीन वर्ग का दबदबा मिलेगा। ठीक है, अगर दस में से मान के चलो तो नौ नाम ऐसे मिलेंगे जो कुलीन वर्ग से संपर्क करते थे, संबंध रखते थे। ठीक है, संबंध समझ में आता है दोस्तों। यहाँ पे साथ साथ रंजीत गुहा इतिहासकारों को भी टारगेट करते हैं, इतिहासकारों की भी आलोचना करते हैं। उसमें ये कहते हैं कि भारतीय इतिहास के अंदर में जो जनता अर्थात निम्न वर्ग है, जो जनता है, जो निम्न वर्ग है, जो आम लोग हैं, वो अनुपस्थित है, एब्सेंट है, उसके अंदर में हिस्ट्री में कहीं नाम ही नहीं है। जो भी कोई भी घटना लिखा गया है तो उसके अंदर में उच्च वर्ग है, कुलीन वर्ग तो दबदबा देखने के लिए मिलता है, कुलीन वर्ग तो देखने के लिए मिलता है, पर आम जनता जो निम्न वर्ग है, ठीक है, जो आम लोग हैं, वो उस इतिहास में देखने के लिए नहीं मिलता है, जिसके कारण से वो इतिहासकारों की भी आलोचना करते हैं। सबाल्टर्न अध्ययन के जो भी इतिहासकार रहे उनके द्वारा बहुत ज़्यादा इतिहासकारों की आलोचना की गई है। इसका मेन सबसे बड़ा रीज़न यही देखने के लिए मिलता है कि कुलीन वर्ग का दबदबा इतिहास में और निम्न वर्ग की अनुपस्थिति, इसके कारण से इनके द्वारा आलोचना की जाती है। ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। सबाल्टर्न अध्ययन द्वारा अलग अलग प्रवृत्ति के जो इतिहास लेखन होते हैं उसके ऊपर भी टारगेट किया गया, उनकी भी आलोचना की गई। तो उन्होंने तीन प्रकृति बताई कि किस तरह से प्रवृत्ति होती है, मतलब तीन तरह के इतिहास होते हैं, किस तरह से होते हैं, कौन कौन से होते हैं, उसके बारे में बात करूं तो पहला आता है औपनिवेशिक इतिहास। ठीक है, औपनिवेशिक इतिहास के अंदर में क्या बोला उन्होंने, तो औपनिवेशिक इतिहास के अंदर में कहते हैं कि एक औपनिवेशिक शासक के द्वारा अज्ञानी जनता को ज्ञान प्रदान करना और उसे सफलता दिलाना या सफलता मिलना ये माना जाता है। ठीक है, जैसे सपोज करो एक औपनिवेशिक शासक, मतलब अंग्रेजों ने क्या किया, भारत के अंदर में आए, भारत के अंदर में आने के बाद उन्होंने हमारे ऊपर शासक करना शुरू किया और जनता को ज्ञान देना, जैसे ज्ञान देना मतलब क्या, रेल का निर्माण किया तो जनता भाई सोची कि भाई रेल का निर्माण कर रही है, तो जनता को उसने ज्ञान दिया कि आपके सुविधा के लिए कर रहे हैं रेल का निर्माण, आप एक जगह से दूसरी जगह जा पाओगे, ठीक है, आपके तकनीक में परिवर्तन होगा, आप समय बचा पाओगे। इस तरह से जनता को उसने बोला, जनता बोली ओ वाह क्या बात है, बहुत अच्छी बात है। तो एक औपनिवेशिक शासक द्वारा, ठीक है, शासन करना और अज्ञानी जनता को, अज्ञानी मूर्ख जनता को ज्ञान प्रदान करना, ठीक है। अब ज्ञान जनता को तो समझ में आया भैया कि रेल दे रहा है, रेल देने का मतलब क्या है कि एक जगह से दूसरी जगह मैं आसानी से जा सकता हूँ। पर क्या रेल वो हमारी सुविधा के लिए दिया? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अंग्रेजों को दिक्कत हो रही थी एक जगह से दूसरी जगह धन निकासी करने में। अगर मान लो वो गुजरात से कोई धन लेके जाना चाहता है, बंगाल के रास्ते उसको लेके जाना है, तो उसको क्या करना पड़ेगा भैया, बंगाल जब तक पैदल पहुंचेगा बहुत टाइम लग जाएगा। रेल निर्माण किया दिल्ली से, गुजरात से बंगाल, रेल में डाला, एक बार में ज़्यादा से ज़्यादा सामान बंगाल लेके जा सकता है और बंगाल से उधर लेके जा सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ों के लिए यहाँ पर रेल का निर्माण किया गया, ठीक है, समझ में आता है। इसी तरीके से ये पहला यहाँ पर टारगेट करते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर टारगेट किया गया, जनता को किस तरह से मूर्ख बनाया गया, उसको किस तरह से बताया गया कि सफलता है आपके लिए, रेल निर्माण किया यार आपका सफलता है। और साथ साथ यहाँ पे दूसरा अगर एग्जाम्पल मैं बताऊँ आपको, अंग्रेजों द्वारा क्या किया गया, शिक्षा नीति पे प्रहार किया गया। शिक्षा नीति के अंदर में जो पहले गुरुकुल हुआ करते थे, जो अलग शिक्षा व्यवस्था होती थी, उसको खत्म कर दिया गया। साथ साथ में वहाँ पे अंग्रेजी शिक्षा का प्रचार प्रसार किया गया, उनको नौकरी दिया गया। तो अंग्रेजों को, अंग्रेजों द्वारा ये बोला गया कि तुम ये स्टडी को फोकस करो, ठीक है, अच्छे से पढ़ो, पढ़ने के बाद हम तुम्हें नौकरी देंगे, नौकरी देंगे, हम शिक्षा देंगे, सब कुछ देंगे, आपका फ़ायदा है। जनता बोली यार ये तो हमें क्या कर रहा है, ज्ञान प्रदान कर रहा है, पर ये ज्ञान नहीं, ये मूर्ख जनता को मूर्ख बनाया जा रहा था। इस तरह से आप ये मानकर चल सकते हो, क्योंकि अगर एक अंग्रेज अधिकारी ब्रिटेन से एक अधिकारी को लेकर आता है काम करने के लिए इंडिया के अंदर में, तो उसको ज़्यादा पे करना पड़ रहा था, उसके लिए सारी सुविधा अरेंज करनी पड़ रही थी और महंगा पड़ रहा था। पर उन्होंने सोचा कि अगर हम एक भारतीय को ही अगर इंग्लिश सिखा दें, उसको काम सिखा दें, तो वो हमें सस्ते में मिल जाएगा और ये बेनिफिट था। तो इसके कारण से उन्होंने कई सारे कॉलेज स्कूल का निर्माण किया। बाद में भले ही हमारे काम आ रहे हैं, पर वो चीज़ें यहाँ पे रंजीत गुहा और सबाल्टर्न अध्ययन के थ्रू ये बताया जाता है, ठीक है, समझ में आता है। पहली प्रवृत्ति क्या हो जाती है, तो औपनिवेशिक प्रवृत्ति, जिसके अंदर में इस तरह से जिक्र किया जाता है। दूसरी प्रवृत्ति की हम बात करें तो दूसरी प्रवृत्ति आती है राष्ट्रवादी प्रवृत्ति, ठीक है। अब राष्ट्रवादी प्रवृत्ति के बारे में भी बोलते हैं रंजीत गुहा, बाकी सबाल्टर्न अध्ययन के जो इतिहासकार रहे, ये कहते हैं कि प्रतिरोध, मतलब किसी का विरोध करना, प्रतिरोध करना, सभी कार्य को राष्ट्र राज्य के अंग मानते हैं, ठीक है। मान लो कुछ भी काम कर रहे हो, ठीक है, कोई भी कुछ भी हुआ, प्रतिरोध किसी के विरोध में कुछ भी किया, तो आपने ये मान लिया भैया ये तो राष्ट्रवाद है, ये राष्ट्रवाद है, ऐसा करके चलते हैं, ठीक है, समझ में आता है। सपोज करते हैं जैसे राष्ट्र, जब ये पूरा इंसिडेंट हो रहा था, अंग्रेजी हम शासन औपनिवेशिक शासन के अंदर में थे, तो उस समय क्या होता था, कई बार जनता आक्रोश चीज़ें करती थी, आक्रोशित हो जाती थी, हथियार उठा लेती थी।
और उसको भी राष्ट्रवाद का नाम दिया जाता था। आज के समय में भारत के अंदर में, ठीक है, राष्ट्रवाद किसी से आप ज़बरदस्ती नहीं करवा सकते कि ज़बरदस्ती नहीं करो, ठीक है, अपने अंदर होना चाहिए इच्छा कि हमें करना, हमारा देश है, ये चीज़ें हैं, ठीक है। जब तक आप एक घर में हो तो घर घर ठीक है, पर घर से बाहर एक देश बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और ये हर लोगों के अंदर में होना चाहिए, चाहे आप इंडिया में रहो, पाकिस्तान में रहो, बांग्लादेश में रहो, कहीं भी रहोगे ना तो उस लोगों के अंदर में होना चाहिए। ये तो खुद लोगों को समझना चाहिए, ठीक है, राष्ट्र क्या है, ठीक है, अपने देश को इंपॉर्टेंस नहीं दोगे तो आपको कोई इंपॉर्टेंस नहीं देगा, ये चीज़ें हमें माननी चाहिए। पर आज के समय में आप देखोगे क्या, कई जगह पे ज़बरदस्ती राष्ट्रवाद को मतलब मनवाने के लिए गलत चीज़ें की जाती हैं, गलत तरीका अपनाया जाता है, तो वो यहाँ पे इसको टारगेट करते हैं कि प्रतिरोध में सभी कार्य को राष्ट्र राज्य का अंग मान लिया जाता है कि जो भी काम किया गया वो सब कुछ ठीक है यार, वो तो हमारे देश के लिए किया गया, ये मानकर चल लेते हैं। तो ये यहाँ पर गलत हो जाता है जो सबाल्टर्न अध्ययन के द्वारा बोला जाता है। आई होप सो आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तीसरा एक पॉइंट और आ जाता है जिसमें मार्क्सवादी के बारे में बात की जाता है, ठीक है, मार्क्सवादी जो विचारक थे उनके बारे में इतिहासकारों के द्वारा कि मार्क्सवादी प्रवृत्ति के अंदर में क्या होता है कि यहाँ पे जनता के संघर्ष को, जनता की क्रांति को समाजवादी राज्य की ओर से प्रगति का रूप दर्शाना, ठीक है, ये समाज मार्क्सवादियों का काम था, ठीक है। इन्होंने ये बोला कि भाई जन क्या हो रहा है, जो भी दुख आ रहे हैं, जो भी प्रॉब्लम आ रहे हैं, किस पे आ रहे हैं, जनता पे आ रहे हैं, ठीक है। कोई भी क्रांति कर रहा है, कोई भी संघर्ष कर रहा है, कौन कर रहा है, वो जनता कर रहा है। पर इन सभी को समाजवादी राज्य की ओर से प्रगति दिखा देना, ठीक है, ये मार्क्सवादियों ने किया कि भाई देखो ये राज्य की प्रगति है, इस तरह से ऐसा है, ये सबाल्टर्न इतिहासकारों ने बताया, ठीक है। समझ में आता है दोस्तों, ये टॉपिक पूरा इस तरह से था, मैंने शॉर्ट में आपको समझाने की कोशिश करी है। बाकी आपका जो टॉपिक है डिटेल में आपकी बुक में अच्छे से दिया हुआ है, ठीक है, आप वहां से भी एक बार अच्छे से पढ़ सकते हो, जिससे और अच्छे से समझ में आ जाएगा। अगर कुछ नहीं आता है समझ में, आप कमेंट करके बेझिझक पूछ सकते हो। अगर आपको व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ना है, वहाँ पर भी अपने डाउट्स क्लियर करने हैं तो कमेंट कीजिएगा, मैं आपको लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो व्हाट्सअप ग्रुप को। एंड फ्रेंड्स, लास्ट में आप सभी स्टूडेंट्स से एक रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और जो भी स्टूडेंट सक्षम है ज्वाइन करने में, आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे ज्वाइन बटन दिया आता रहता है, उस ज्वाइन करने के भी आपके बेनिफिट हैं, कई सारे आपके डाउट्स होते हैं वो डायरेक्टली मुझसे सॉल्व कर सकते हो, बातचीत करके सॉल्व कर सकते हो। कुछ क्वेश्चंस अगर आपके मन में है एग्जाम के रिगार्डिंग, वो भी मुझसे पूछ सकते हो, तो आप ज्वाइन कर सकते हो। Even though if you are really thankful for us, then you can pay thanks pay, ठीक है। वहाँ पे आपके यूट्यूब पे ऑप्शन आता है थैंक्स पे का, अगर हमारे चैनल के लिए आप हमारे वीडियोस के लिए थैंकफुल पे करते हो, फील करते हो, तो आप थैंक्स पे कर सकते हो फ्रेंड्स, ठीक है। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.